नमस्कार, मैं हूँ गीता ठाकुर। नेशन एट नाइन में आप सभी का स्वागत है। ये वक्त है देश की मुख्य खबरों का। मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम और राज्यसभा सदस्य दिग्विजय सिंह कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ सकते हैं। दिग्विजय सिंह अभी भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ हैं। उन्हें अचानक दिल्ली बुलाया गया है। वो रात तक दिल्ली पहुंचेंगे। माना जा रहा है कि दिग्विजय सिंह कल कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए नामांकन कर सकते हैं। वो इसके संकेत भी दे चुके हैं। राजस्थान में सियासी उठापटक के बाद उनका नाम तेजी से सामने आया है। वहीं कमलनाथ ने भी खुद को कांग्रेस अध्यक्ष की रेस से बाहर बताया है। इधर कमलनाथ ने बुधवार को भोपाल में पीसीसी यानी प्रदेश कांग्रेस कमेटी दफ्तर में कहा, दिग्विजय सिंह के अध्यक्ष बनने के सवाल पर वो बोले हैं कि ये उनसे ही पूछिए, राहुल गांधी से एक महीने पहले बात की थी, उनसे कहा था कि आप लीडर बनिए, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। शशि थरूर ने मुझसे बात की थी। थरूर ने कहा था कि वो इसलिए पर्चा भरेंगे क्योंकि चुनाव हो, ऐसा ना लगे कि चुनाव नहीं हो रहे। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान को दिल्ली की एक अदालत से जमानत मिल गई है। उन्हें दिल्ली वक्फ बोर्ड में कथित अनियमितताओं से जुड़े मामले में गिरफ्तार किया गया था। कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका पर अपना आदेश बीते रोज ही सुरक्षित रख लिया था। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। केंद्र सरकार ने बुधवार यानी आज सुबह पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी पीएफआई को पांच साल के लिए बैन कर दिया। पीएफआई के अलावा आठ और संगठनों पर कार्यवाही की गई है। गृह मंत्रालय ने इस इन संगठनों को बैन करने का नोटिफिकेशन जारी किया है। इन सभी के खिलाफ टेरर लिंक के सबूत मिले हैं। केंद्र सरकार ने ये action unlawful activity prevention act यानी यूएपीए के तहत लिया है। सरकार ने कहा कि पीएफआई और उससे जुड़े संगठनों की गतिविधियां देश की सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा है। सरकार के कदम पर केंद्रीय पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने ट्वीट किया कि बाय बाय पीएफआई पीएफआई। इसके बाद केरल के कांग्रेस सांसद के सुर, के सुरेश ने कहा है कि आरएसएस पर भी जो है पीएफआई की तरह ही बैन लगना चाहिए, क्योंकि दोनों संगठनों का काम तो एक जैसा ही है। तो करेंगे अगली खबर की ओर। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पर पांच साल का बैन लगने के बाद विपक्षी नेताओं ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस पर बैन लगाने की मांग शुरू कर दी है। हालांकि पीएफआई के अलावा आठ और संगठनों पर भी कार्यवाही की गई है। कांग्रेस सांसद के सुरेश के बाद अब राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने मांग की है कि संघ पर भी बैन लगाया जाए। लालू ने कहा कि संघ भी पूरे देश में हिंदू सांप्रदायिकता फैलाने का काम कर रहा है, जो पीएफआई की तरह ही है, इसलिए उसे भी बैन किया जाए। इससे पहले कांग्रेस सांसद ने कहा था कि हम आरएसएस पर भी प्रतिबंध लगाने की मांग करते हैं।
पीएफआई पर बैन कोई उपाय नहीं है। आरएसएस भी पूरे देश में हिंदू सांप्रदायिकता फैला रहा है। आरएसएस और पीएफआई दोनों समान हैं, इसलिए सरकार को दोनों पर प्रतिबंध लगाना चाहिए, केवल पीएफआई पर ही बैन क्यों? रुक करेंगे अगली खबर की ओर। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने ऐलान किया है कि अंकिता के परिवार को 25 लाख रुपए की आर्थिक मदद दी जाएगी। इसके बाद अंकिता मर्डर केस की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में भी की जाएगी। आपको बता दें कि 19 साल की अंकिता भंडारी को 19 सितंबर को जो है उसकी हत्या कर दी गई थी। लगभग छह दिनों के बाद अंकिता का शव पानी से बरामद किया गया था, नदी से बरामद किया गया था, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने प्रदर्शन किया था और इस पूरे मामले में भाजपा नेता का बेटा भी संलिप्त है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। पश्चिम बंगाल की सरकार को कलकत्ता हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने राज्य सरकार की योजना दुआरे राशन योजना को अवैध घोषित कर दिया है। हाईकोर्ट ने कहा कि पश्चिम बंगाल सरकार की दुआरे राशन योजना राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के खिलाफ है। ममता सरकार ने पिछले साल ये योजना जो है शुरू की थी। इसके चलते लाभार्थियों के घर पर राशन सामग्री उपलब्ध उन्हें जो है करवाई जानी थी। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। पंजाब विधानसभा के स्पेशल सेशन की मांग को लेकर सीएम भगवंत मान और गवर्नर बीएल पुरोहित के बीच तलखी बरकरार है। ये तलखी बुधवार को यानी आज चंडीगढ़ एयरपोर्ट के नाम बदली समारोह में भी दिखी, जहां तलखी के बाद सीएम मान और गवर्नर पहली बार एक मंच पर थे। इस दौरान ना दोनों की नजरें मिली और ना ही दोनों में बात हुई है। मंच पर बैठे दोनों आगे की तरफ ही देखते रहे। हालांकि कार्यक्रम खत्म होते वक्त जरूर उन्होंने एक दूसरे को सांकेतिक अभिवादन सांकेतिक अभिवादन जरूर किया, फिर भी उनकी तलखी पर खूब चर्चा हो रही है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। हरियाणा और पंजाब को केंद्र सरकार ने बड़ा झटका दिया है। एयरपोर्ट के नामकरण के दिन शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट के साथ केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का नाम जोड़ा गया है। पंचकुला और मोहाली का कोई जिक्र तक नहीं किया गया है। इससे पहले हरियाणा इसमें पंचकुला जोड़ने और पंजाब मोहाली की मांग करता रहा है। हालांकि शहीद भगत सिंह का नाम आने के बाद अब दोनों राज्यों की सरकारों ने चुप्पी साध ली है। अभी के लिए बस इतना ही, जल्द लौटेंगे नई जानकारी के साथ।